भोशपूर में आज आहर की खुदाई में हो रही मनमानी से नाराज किसानों ने जम कर परदसन किया मामला चरपोखरी थाना के मजियाओ गाउं से जुड़ा है जामुक मंत्र नितीज कुमार की महत्त्व कांक्षी योजना जल जीवन हरियाली योजना के तहत गाउं में हो र किये जाने की बात कह रहे थें कार्यस्तल पर उपसित आकरोशित किसानों ने कहा कि सरकार किसानों के प्रति समिदन सील है हमारे खेतों को पानी मिले प्रयाप्त मात्रा में जल संचे हो इसके लिए आहर उडाई हो रहा है लेकिन ठेकेदार और विचोलियों की मिली भगत से इस योजना को पलीता लगाया जा रहा है मौके पर मौजूद पूर पंचायत समिती अध्यक्ष असोक तिवारी ने कहा कि वे सरकारी रासी का बंदरबाट नहीं होने देंगे चाहें इसके लिए जो भी कीमत चुकानी पड़े वहीं अस्थानी एक किसान राम बिने तिवारी संजे तिवारी पैक्स अध्यक्ष भरत तिवारी ने कहा कि नियमानों कूल भू अभिलेक के मुताविक जब तक आर की उड़ाई सही तरीके से नहीं होगी तब तक किसानी का में दुरोग परदसन होते रहेगा मिति की खुदाई हो रहे है आहर के उसकी सब्हाई उसके उगोजना के अनुसार एस्टिमेट के अनुसार नहीं हो रहा है आहर में बहुत सारे ग्रामी जनता लोग भर लिये हैं, उसको अंदेखी करके चला जा रहा है ठिकदार द्वारा, मिठी के कटाई उस धंस नहीं की जा रही है, जितना चाहिए. जाल जीवन हर्याली का उजिना चल रहा है, मुखमंती द्वारा, इस उजिना में मनमानी धंग से ठिकदारों द्वारा लूठ खुषूर मचाया गया है, ना धरातल पे कोई जिना है, ना धरातल पे कोई कार्या है. यहां सिर्फ ठिकदार आता है, आहर के जो कौंटिटी है, लेंध है, उसको छोट करकर चला जाता है, लेंध हमारा है मालेगे 90 फिट, उसको 10 फिट में आहर कट रहा है, इससे आम किसानों का कितना परसानी बढ़ेगा, उस लेंध को छोट करने पर पानी के जल जमाव रख किसले कम अच्छे ढ़ंग से आहर की सफाई हो योगी पानी के स्टो करा सके है, इसलिए अप लोग आक रोसे की भी हार सरकार के दो आरा आहर की सफाई हो रही है और इसमें आहर जितना है, उतना नहीं कटा जा रहा है, कुछ लोग पैंडा दिया है, कुछ लोग जमीन भर क कर दख़त कर लिए हैं और उसको सफाई नहीं किया रहा हैं इसलिए हम लोगा क्रोसित है कि कम से कम जितना बहा सरपर का जमीन है उता पकड़कर करके सफाई इसलिए हम लोगों का जल्ल यह जो सब्सक्राइबया दित्सान हमनेします जमा होगा जिस लिए्यारन नाम हमारा नाम तो राम बिनेटी बारी है एक किसान है यहां के